Bihar में जातीय जनगणना कराने की मांग को लेकर पूरे टीम के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात पहले हो चुकी है, लेकिन बड़ी खबर और Bihar के राजनीति में तहलका मचाने वाली खबर जो आ गई वो ये है कि केंद्र सरकार किसी भी हाल में जातीय जनगणना नहीं कराने जा रही है। इस वक्त हमारे साथ rjd से शक्ति सिंह यादव जी हैं, लगातार इस मुद्दे पर अपनी आवाज़ को बुलंद करते रहते हैं। एक बार फिर से इन पर हम जानने की कोशिश करेंगे और जानना चाहेंगे कि केंद्र सरकार की इस मंशा पर rjd क्या सोचती है। शक्ति जी, लगातार आप लोग आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, tejashwi yadav भी लगातार कह रहे हैं, उन्होंने रिकॉल की भी बात की है, प्रधानमंत्री की तरफ से अभी तक जातीय जनगणना पर कोई आ, जो है मुद्दा या फिर बात नहीं आया है। सबसे पहले केंद्र सरकार ने अब एक बार फिर से जातीय जनगणना कराने के मुद्दे पर पीछे हटती नजर आ रही है, इसको rjd किस रूप में देखती है?
देखिए, हमें तो लगता था कि प्रधानमंत्री जिस लगन से सुने थे बातों को, तो हर हाल में देश में जाति जनगणना लागू होगी, पर निराशा हुई है। केंद्र सरकार ने जो फैसले जाके सुनाया है उच्चतम न्यायालय में, इससे स्वाभाविक तौर पर इस देश के बहुयात लोगों को कष्ट हुआ है। जाति का जनगणना हमारा कमिटमेंट है। राष्ट्रीय जनता दल चाहती है कि एक कमरे में रहने वाले, भीख मांग के खाने वाले, दिहाड़ी मजदूरी करने वाले, कृषि पर आधारित रहने वाले लोगों का आकलन होना चाहिए। वो किस जाति से आते हैं, उनकी माली हालत क्या है, शैक्षणिक, आर्थिक, सामाजिक स्थितियाँ। तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने तो बयां कर दी, लेकिन आखिरकार क्या कारण था कि जाति छिपा लिया गया। उसके बाद महाराष्ट्र की तरफ से भी गया था सुप्रीम कोर्ट में मामला कि दो हज़ार इक्कीस में जो कास्ट सेंसस हुआ उसका प्रतिफल दिखानी चाहिए। आखिर कैसे वो खराब हो गया? सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक स्थिति को बता दिया आपने, लेकिन वो जाति कैसे छिपा लिया आपने? तत्कालीन गृह मंत्री देश के राजनाथ सिंह जी ने भी कहा था कि हम कराएंगे उन्नीस के अंदर में। अब बताइए, कहा जब चुनाव आता है तो जाति की जनगणना कराने की बात करते हैं, जाति गिनाते हैं पार्लियामेंट के अंदर में, ये मंत्री इस जाति के हैं, किसी को तकलीफ नहीं हुई, कोई जातीय द्वेष उत्पन्न नहीं हुई। धर्म गिनाते हैं कॉलम में, रिलीजन रहता है, कोई तकलीफ किसी को नहीं हुई। लेकिन आज मोर मोरनी से लेकर के पशु पक्षियों की गिनती हो गई, कोई कष्ट नहीं भैया। जाति गिनने में क्या कष्ट है?
ये क्यों हट रही है केंद्र सरकार, क्यों हट रही है?
हट रही इसलिए कि चार लोग इस देश को चला रहा है, दो बेच रहा है, दो खरीद रहा है। वो चार गुजराती देश को चला रहे हैं, दो बेच रहे हैं, दो खरीद रहे हैं। लोग को मुट्ठी भर लोग देश की संपदाओं पर एकाधिपत्य जमा कर करके बहुयात के हक को मारना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि देश के अंदर में गरीब गरीब होता जाए। क्या हो रहा है हालात देश के अंदर में? गरीब गरीब होते जा रहे हैं। एक तेल, एक तेल देने वाला व्यक्ति, पेट्रोल पंप पर एक तेल देने वाला व्यक्ति हजारों लाखों करोड़ का आदमी बन जाता है, उस पर सवाल खड़े नहीं होते देश के अंदर में।
छोटा मोटा व्यापारी दुनिया के अमीरों में सूची में सूचीबद्ध हो जाता है, कोई किसी को तकलीफ नहीं है भैया।
जो रिपोर्ट पेश किया गया उसमें कहा गया कि 2011 में जो जातीय जनगणना हुआ था उसमें बहुत सारी अशुद्धियां पाई गई, बहुत दिक्कत हो गया, इसलिए नहीं करवाया।
क्या अशुद्धियां, मैं ये एक्सप्लेन करे गवर्नमेंट ना, क्या अशुद्धियां थी, जो भी थी अशुद्धि भराई थी, क्यों नहीं देश के सामने बताया आपने? क्यों नहीं बताया आपने देश के सामने? क्या मंशा आपकी है? आप चाहते हैं कि आपकी असलियत खुल जाएगी। आबादी देश की क्या है? अस्सी करोड़ लोगों को आप बीपीएल के तहत आप अनाज दे रहे हैं देश के अंदर में।
Bihar सरकार के मंत्री हैं Janak Ram, कह रहे हैं
अब सने, अब सवाल वो नहीं है, अब सवाल Nitish कुमार जी के मंशा पर है।
Bihar,
मेरी बात सुन लिए, सवाल Nitish Kumar जी गए थे प्रधानमंत्री जी के साथ मिलने के लिए, नेता प्रतिपक्ष के साथ।
हाँ, हम्म,
अब तय करना होगा मुख्यमंत्री जी को, आदरणीय Nitish Kumar जी, जाति के जनगणना पर जो आपके स्टैंड थे वो छद्म रूप से थे कि पूर्ण रूप से थे?
तो Janak Ram कह रहे हैं कि कौन लोग कह रहे हैं वो जातीय जनगणना कराने की मांग, आखिर कौन लोग कर रहे हैं जिनका कोई जनाधार ही नहीं है, जिनका कोई अस्तित्व ही नहीं है।
तो कौन उसके बारे में क्या बोलते हैं, कौन कौन पार्टी से कहाँ कहाँ से चखना खा के आया उसके बारे में आप बोल रहे हैं क्या? वो कोई लीडर है क्या? और कहाँ कहाँ से आया है, किसको किसको धोखा दिया, अपने वर्ग को, अपने जाति को धोखा देने वाले का आप नाम ले रहे हैं क्या? जब मायावती जी को नहीं छोड़ा उसकी आप चर्चा कर रहे हैं, लालची लोगों का, इसका कोई सिद्धांत और नीति है क्या? Nitish जी को तय करना पड़ेगा कि आदरणीय Nitish Kumar जी जाति का जनगणना के पक्षकार अगर हैं सच माने में तो प्रत्याग दीजिए, चूंकि आप उस सरकार में शामिल हैं, आपके लोग, आपने निर्णय लिया है गठबंधन पर।
तो आप लोग कह रहे हैं कि सांप बिच्छू सब कीड़ा मकोड़ा का जातीय जनगणना होगा, लेकिन इंसान का नहीं करा रही है केंद्र सरकार।
अरे भैया क्यों नहीं कराएगी? कराना पड़ेगा, राजद का कमिटमेंट है, हम चरणबद्ध आंदोलन चलाएंगे, Nitish जी को हम भी बेनकाब करेंगे। क्या अगर पक्षकार हैं जाति का जनगणना के तो बाहर आइए, सड़क पर आइए, आइए सड़कों पर, बड़ा कसट करके मलाई चाहिएगा, अच्छा रूप से कहिएगा कि हम जाति का जनगणना का पक्षकार हैं। नहीं, दो बात एक साथ नहीं हो सकती है, एक बात दो नहीं हो, दो बात एक साथ नहीं हो सकती Nitish जी, आपको सड़कों पर आना होगा। इतिहास के पन्नों में क्या चाहते हैं? डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जननायक कर्पूरी ठाकुर, लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के सिद्धांतों को बलि देकर करके सत्ता से चिपके रहे, यही सिद्धांत आपका है। अगर जाति जनगणना के पक्षकार हैं तो सड़कों पर उतरना पड़ेगा, आपको दिखना चाहिए चूंकि आप उस गठबंधन के पार्ट हैं, सरकार में कैसे निर्णय हुआ, ये बड़ा सवाल है। अब प्रधानमंत्री चुप क्यों है? प्रधानमंत्री चुप से क्या मतलब है? आखिर हलफनामा जो दायर हुआ न्यायालय में, क्या प्रधानमंत्री से ओझल होकर थोड़ी हुआ है?
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। साफ तौर पर देखिए, RJD ने अपने स्टैंड को कायम रखा और उन्होंने कहा है कि किसी भी हाल में हो जाए जातीय जनगणना जो है वो हम करा करके रहेंगे, और इसके लिए सीधे तौर पर Nitish सरकार पर जोरदार हमला कहा है। खुद Nitish Kumar को सड़कों पर आना होगा और ये जातीय जनगणना के लिए कहीं से भी अगर Nitish Kumar पीछे हटते हैं तो उनको सामने जरूर आना होगा। तमाम राजनीतिक खबरों को देखने और जानने के लिए आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट Bihar पर बने रहिए। नमस्कार।